आज मैं आपको bookmyshow के ऊपर बाय वन गेट वन तरीके से एडवांस मूवी टिकट कैसे बुक किया जाता है इसके बारे में पूरी जानकारी देने वाला हूँ। अगर आप भी एडवांस मूवी टिकट बुक करना चाहते हो bookmyshow के जरिए तो आप घर बैठे अपने मोबाइल से ही ऐसा कर सकते हो। तो आइए जान लेते हैं कैसे किया जाता है bookmyshow के ऊपर एडवांस मूवी टिकट बुक। मेरा नाम है सचिन और आप देख रहे हैं card pandit dot com. Video शुरू करने से पहले मैं आपको बताना चाहूंगा कि अगर मेरे इस चैनल पर थाउजेंड सब्सक्राइबर हो जाते हैं तो मैं किसी भी पांच लोगों के लिए मूवी टिकट बुक करके दूंगा, वो भी फ्री में। लेकिन अगर मेरे ट्वेंटी फाइव से पहले वन थाउजेंड सब्सक्राइबर नहीं कंप्लीट होते हैं तो मैं किसी भी दो लोगों के लिए मूवी टिकट बुक करके देने वाला हूँ। तो आपको ये ऑफर मिलने वाला है, किसी भी दो लोगों के लिए ये मूवी टिकट फ्री में मिल सकते हैं। और अगर मेरे ट्वेंटी फाइव से पहले वन थाउजेंड सब्सक्राइबर होते हैं तो किसी भी पांच लोगों के लिए मूवी टिकट फ्री में दे सकता हूँ। और आप चाहते हो मुझसे बाय वन गेट वन तरीके से मूवी टिकट बुक करना, तो मैं आपके लिए buy one get one ticket book कर सकता हूँ। मेरे पास चार से पांच ऐसे क्रेडिट कार्ड है जिनके जरिए मैं buy one get one ticket movie ticket book कर सकता हूँ। तो आपको क्या करना है, लाइक करना है और चैनल को सब्सक्राइब करना है। और आप किसी भी क्रेडिट कार्ड के लिए अप्लाई करना चाहते हो तो उसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है। तो क्या करना है, आपको नीचे लिंक डिस्क्रिप्शन में उस पर क्लिक करना है। उसके ऊपर क्लिक करने के बाद यहाँ पे देख सकते हो ये मेरे वेबसाइट पे लेके आएगा और यहाँ पे आप मल्टीपल क्रेडिट कार्ड के लिए अप्लाई कर सकते हो। जो भी क्रेडिट कार्ड के लिए अप्लाई करना है सिर्फ उसके ऊपर क्लिक करना है, वो लेके जाएगा ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर, जहां पर आपको पर्सनल डिटेल फिल करनी है और आपको इमीडिएट समझेगा कि आपको ये क्रेडिट कार्ड एलिजिबल हो या नहीं। और कुछ भी डाउट होता है इससे रिलेटेड तो यहाँ पे देख सकते हो मेरा टेलीग्राम ग्रुप और व्हाट्सएप ग्रुप भी है। आपको कुछ भी डाउट होता है तो यहाँ पे मुझे मैसेज सेंड कर सकते हो। इवन मेरा ट्विटर और इंस्टाग्राम आईडी भी यहाँ पे मैंने दिया है। तो bookmyshow के ऊपर एडवांस मूवी टिकट बुक करने के लिए सबसे पहले आपको bookmyshow एप्लीकेशन डाउनलोड करना है। आप वेबसाइट पर जाकर भी, bookmyshow के वेबसाइट पर जाकर भी मूवी टिकट बुक कर सकते हो। फिलहाल मैं यहाँ पे एप्लीकेशन का यूज करने वाला हूँ। तो यहाँ पे पहले आपको डाउनलोड करना है, डाउनलोड करने के बाद ओपन करना है। और ओपन करने के बाद आपको कुछ इस तरह से इंटरफेस देखने को मिल जाता है। तो यहाँ पे देख सकते हो सारे इंफॉर्मेशन यहाँ पे देखने को मिल जाती है। तो सबसे पहले आपको मूवी टिकट बुक करने से पहले आपको सिटी सिलेक्ट करनी होती है। तो यहाँ पे देख सकते हो मैंने यहाँ पे मुंबई की है, तो आपको यहाँ पे आपकी सिटी सिलेक्ट करनी है। तो यहाँ पे मैं चेंज कर देता हूँ, उसके ऊपर क्लिक करूंगा और उसके ऊपर क्लिक करने के बाद यहाँ पे देख सकते हो मल्टीपल सिटी आ चुके हैं। अगर इनमें नहीं मिलती आपकी सिटी तो यहाँ पे आपको भी बहुत सारी सिटीज है, वहां पे क्लिक करके आप सर्च भी कर सकते हो। वैसे यहाँ पे अगर आपको ढूंढने में प्रॉब्लम आ रही है तो यहाँ पे आप सर्च भी कर सकते हो। फिलहाल मेरी सिटी यहाँ पे मुंबई है, इसलिए यहाँ पे मैं मुंबई पे क्लिक करता हूँ और ऑल पे क्लिक करता हूँ। ऑल पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे देख सकते हो यहाँ पे कुछ इस तरह से इंटरफेस देखने को मिल जाता है। तो मुझे मूवी टिकट बुक करनी है, इसलिए यहाँ पे मैं मूवीज में जाऊंगा। मूवीज में आने के बाद यहाँ पे आप फिल्टर भी लगा सकते हो।
जैसे कि इंग्लिश, हिंदी, मराठी। तो अगर आप फिल्टर लगाना चाहते हो तो फिल्टर भी लगा सकते हो। इसी के साथ यहाँ पे कमिंग सून में आएंगे तो अभी जो भी मूवीज आने वाली है वो यहाँ पे देखने को मिल जाती है। साथ ही यहाँ पे अभी जितनी भी मूवीज चल रही है मुंबई में वो सारे यहाँ पे देखने को मिल जाती है। तो मुझे यहाँ पे एंट मैन मूवी देखने जाना है, मुझे एडवांस मूवी टिकट एंट मैन का देखने का है, करने का है, तो यहाँ पे मैं उसके ऊपर क्लिक करता हूँ। उसके ऊपर क्लिक करने के बाद यहाँ पे देख सकते हो सारी इंफॉर्मेशन इस मूवी के रिलेटेड आ चुकी है, जैसे कि यहाँ पे इंटरेस्टेड कितनी है, रिलीज कब होने वाली है और कौन से कौन से इसमें आने वाले two D, three D, I C A, three D, four D में आने वाली है और हिंदी इंग्लिश में दोनों में आने वाली है। और ये कौन सा मूवी है, action adventure comedy sci fi movie है और ये कितने टाइम घंटे का मूवी है। तो यहाँ पे देख सकते हो टू आवर्स फोर मिनट का ये मूवी है। इसी के साथ यहाँ पे कास्ट कौन सा है, क्रू कौन से है, यहाँ पे ट्रेलर भी यहाँ पे देखने को मिल जाती है। तो सारी इंफॉर्मेशन यहाँ पे आपको देखने को मिल जाती है। इसी के नीचे बुक टिकट का ऑप्शन है, उसके ऊपर क्लिक करना है। उसके ऊपर क्लिक करने के बाद ये पूछेगा आप इंग्लिश में देखना चाहते हो या हिंदी में, हिंदी में कौन सा देखना चाहते हो, फोर डी, थ्री डी या मैक्स फोर डी। तो यहाँ पे मैं थ्री डी देखना जाना चाहता हूँ, इसीलिए यहाँ पे मैं थ्री डी पे क्लिक करता हूँ। थ्री डी पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे सबसे पहले आपको डेट सिलेक्ट करनी होती है कि आप कौन से दिन मूवी देखने जाना चाहते हो। तो यहाँ पे देख सकते हो सत्रह, अठारह, उन्नीस। तो मैं फ्राइडे को मूवी देखने जाना चाहता हूँ, इसीलिए यहाँ पे मैं सत्रह को सिलेक्ट करता हूँ। सत्रह को सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पे देख सकते हो मैंने हिंदी सिलेक्ट किया था और थ्री डी सिलेक्ट किया था। अगर आप चेंज करना चाहते हो तो चेंज पे क्लिक कर सकते हो। इसी के साथ यहाँ पे अभी मुंबई में जितनी भी ये मूवी चल रही है वो सारे थिएटर यहाँ पे देखने को मिल जाती है। तो यहाँ पे मैं फिलहाल आइनॉक्स मेट्रो मेरे यहाँ से नज़दीक है, इसलिए यहाँ पे मैं उसके ऊपर क्लिक करूंगा और ये शो कितने बजे का है यह भी यहाँ पे देखने को मिल जाता है। तो मैं नाइन बजे के शो को देखने जाना चाहता हूँ, इसीलिए यहाँ पे नौ नाइन ए एम है उसके ऊपर क्लिक करता हूँ। उनके टर्म्स एंड कंडीशन है उसको आपको एक्सेप्ट करना है। एक्सेप्ट करने के बाद आप कितने लोग जाना चाहते हो, one two three four five six ten, up to ten यहाँ पे आप बुक कर सकते हो। और उसका टिकट भी यहाँ पे प्राइस भी शो हो रहा है। तो यहाँ पे देख सकते हो एग्जीक्यूटिव, प्रीमियर एंड सिल्वर। तो यहाँ पे सिलेक्ट सीट है उसके ऊपर क्लिक करना है। उसके ऊपर क्लिक करने के बाद यहाँ पे देख सकते हो यहाँ पे जो ग्रे कलर का है वो सीट भर चुके हैं, मतलब यहाँ पे अभी बुक नहीं कर सकते, और ग्रीन कलर के है वो अभी यहाँ पे आप बुक कर सकते हो। सामने की तरफ स्क्रीन है और यहाँ पे सोल्ड, अवेलेबल और सिलेक्टेड भी लिखा हुआ है। तो यहाँ पे आप जो भी मूवीज देखना चाहना चाहते हो, जो भी सीट सिलेक्ट करना चाहते हो उसके ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पे ग्रीन हो जाएंगे, मतलब ये टोटल सिलेक्ट हो चुके हैं, दो सीट सिलेक्ट हो चुके हैं। उसके बाद यहाँ पे पे का ऑप्शन आ चुका है नीचे की तरफ और वो है फोर हंड्रेड रुपीज, तो उसके ऊपर क्लिक करना है। उसके ऊपर क्लिक करने के बाद अगर आप beverage beverage combo pack, popcorn, beverage, snacks लेना चाहते हो तो उसके ऊपर ऐड पे ऊपर क्लिक करना है। अगर नहीं चाहते तो यहाँ पे स्किप का बटन है ऊपर की तरफ, उसके ऊपर क्लिक करना है। उसके ऊपर क्लिक करने के बाद यहाँ पे देख सकते हो सारी इंफॉर्मेशन यहाँ पे आ चुकी है।
जैसे कि यहाँ पे दो टिकट है हिंदी का और फ्राइडे सत्रह फेब के जाने वाला हो, शो टाइम यहाँ पे है, उसी के साथ कौन से थिएटर में लगने वाला है ये भी यहाँ पे देखने को मिल जाती है। टिकट प्राइस कितना था, कन्वीनियंस फीस कितना लगा है और कंट्रीब्यूशन ऑफ बुक स्माइल, इसे आप रिमूव भी कर सकते हो अगर आप चाहते हो रिमूव करना तो। तो यहाँ पे देख सकते हो मेरे पास बी एम एस कैश भी पड़ा है टू हंड्रेड का। और नीचे आएंगे तो यहाँ पे देख सकते हो यहाँ पे पेमेंट के ऑप्शन है। फिलहाल मैं आपको बताया था कि कैसे बाय वन गेट वन तरीके से बुक किया जाता है, तो ये भी बताता हूँ। तो यहाँ पे देख सकते हो अनलॉक ऑफर्स और अप्लाई प्रोमो कोड, उसके ऊपर क्लिक करना है। उसके ऊपर क्लिक करने के बाद अगर आपके पास क्रेडिट कार्ड है इनमें से कोई भी, जैसे कि AU credit card, Axis bank के credit card, Aurum credit card, Club Vista, IndusInd credit card, H D F C bank का क्रेडिट कार्ड, ICICI बैंक का क्रेडिट कार्ड, IDFC bank का क्रेडिट कार्ड, इंडसइंड बैंक का क्रेडिट कार्ड, RBL bank का क्रेडिट कार्ड, SBI बैंक का क्रेडिट कार्ड, इनमें से कोई भी आपके पास क्रेडिट कार्ड है तो यहाँ पे आपको बाय वन गेट वन तरीके से आप बुक कर सकते हो। यहाँ पे देख सकते हो buy one ticket and get one ticket free. तो यहाँ पे अगर आपके पास क्रेडिट कार्ड है तो बाय वन गेट वन तरीके से बुक कर सकते हो। अगर आपके पास डेबिट कार्ड है तब भी आप बाय वन गेट वन तरीके से बुक कर सकते हो। जैसे कि AU स्मॉल फाइनेंस बैंक का क्रेडिट डेबिट कार्ड है, एक्सिस बैंक का, सिटी का, डीबीएस का, यहाँ पे बहुत सारे डेबिट कार्ड भी है। अगर आप इनमें से कोई भी डेबिट कार्ड है तब भी आप बाय वन गेट वन तरीके से बुक कर सकते हो। यहाँ पे देख सकते हो Axis bank e debit card offer buy one get one ticket free. इसी के साथ अगर आप bookmyshow के ऊपर जाएंगे तो यहाँ पे उनके वाउचर भी है। उसी के साथ यहाँ पे वॉलेट्स के जरिए भी आप पेमेंट करते हो तो यहाँ पे भी आपको डिस्काउंट देखने को मिल जाता है। तो अगर आप चाहते हो बाय वन गेट वन तरीके से बुक करना तो इनमें से कोई भी पेमेंट आप सिलेक्ट कर सकते हो। अगर इनमें से कोई भी क्रेडिट कार्ड नहीं है, डेबिट कार्ड नहीं है तो आप डायरेक्टली यूपीआई के जरिए भी पेमेंट कर सकते हो, डेबिट कार्ड क्रेडिट कार्ड के भी जरिए पेमेंट कर सकते हो। फिलहाल मेरे पास बीएमएस कैश पड़ा है तो यहाँ पे देख सकते हो टू हंड्रेड है, यहाँ पे टू हंड्रेड माइनस हो चुके हैं और यहाँ पे जो अमाउंट है वो है टू फोर्टी सेवन रुपीज़। अभी मुझे ये टू फोर्टी सेवन पेमेंट करना है। तो यहाँ पे अगर आप पेमेंट करना चाहते हो यूपीआई के जरिए तो यहाँ पे अमेजॉन पे और पेटीएम यहाँ पे सिलेक्टेड है। और अगर आप जीपे के जरिए करना चाहते हो तो यहाँ पे वर्चुअल आईडी यहाँ पे इंटर करना है और पे के ऊपर क्लिक करेंगे तो आपके जीपे या फोन के ऊपर ये लिंक चला जाएगा, वहां से आप पेमेंट कर सकते हो। इसी के साथ यहाँ पे अगर आपके पास है डेबिट कार्ड या क्रेडिट कार्ड तो यहाँ पे कार्ड नंबर इंटर करना है और पे के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपका पेमेंट सक्सेसफुली हो जाएगा। फिलहाल मैं आपको बताने के लिए प्रोसेस किया था, मैं यहाँ पे बुक नहीं करने वाला है, लेकिन कुछ इस तरीके से पेमेंट कर सकते हो। जैसे आप 247 के ऊपर पे 247 के ऊपर क्लिक करेंगे तो रिडायरेक्ट करेगा पेमेंट पेज के ऊपर, जहाँ पे आपका कार्ड नंबर डिटेल्स इंटर करनी है और आपका पेमेंट सक्सेसफुली हो जाएगा। पेमेंट सक्सेसफुली होने के बाद मैं आपको ये दिखाता हूँ कि कहाँ पे आता है ये टिकट। तो सबसे पीछे आना है, पीछे आने के बाद यहाँ पे प्रोफाइल का यहाँ पे आइकन है, उसके ऊपर क्लिक करना है और उसके ऊपर क्लिक करने के बाद your order से उसके ऊपर क्लिक करना है। उसके ऊपर क्लिक करने के बाद अभी जितने भी आपने बुक किए हैं टिकट वो सारे यहाँ पे देखने को मिल जाती है। जैसे कि अवतार के यहाँ पे मैं क्लिक करूंगा तो आपको कुछ इस तरह से इंटरफेस देखने को मिल जाता है। सिर्फ जब भी आप थिएटर में जाएंगे तो ये आपको टिकट शो करना होता है, वो स्कैन कर देगा और आपको एंट्री मिल जाएगी, बस इतना ही करना होता है। तो कुछ इस तरह से आप घर बैठे अपने मोबाइल से ही bookmyshow के जरिए बाय वन गेट वन तरीके से advance movie ticket book कर सकते हो। तो मुझे उम्मीद है ये छोटी जानकारी आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो मिलते हैं ऐसे ही नए इंटरेस्टिंग जानकारी के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ रहे।